भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार जो इस वक्त है, उसके मौजूदा कार्यकाल का ये आखिरी बजट था और इसके बाद चुनाव में उसको उतरना है 2024 के शुरू में, पहले हाफ में। तो दोस्तों, ये बड़ी घटना है सरकार शासन के हिसाब से अगर देखा जाए तो, लेकिन इस बार का बजट बहुत कुछ खास नहीं है। खासकर जो चुनावी बजट बजट जिसे कहते हैं, जिसे कहा जाता है कि ज्यादा से ज्यादा लोकप्रिय बजट देने की कोशिश हर सरकार करती है चुनाव से ऐन पहले, लेकिन सरकार के इस बजट में ऐसी कोई लोक लुभावन घोषणा, कोई ऐसी नई पॉलिसी, ऐसा कुछ नहीं है। आम आदमी के लिए तो बिल्कुल कुछ खास नहीं है। हां, खास लोगों के लिए जरूर खास है। ऐसा क्यों किया गया, आखिर वजह क्या है? बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सरकार या सरकार चलाने वालों के दिमाग में जरूर कोई ना कोई स्ट्रेटजी है कि वो बहुत लोकप्रिय बजट, लोगों की आम पसंद का बजट देने के बजाय उन्होंने अपने ढंग से अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से बजट दिया है। उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर पर ज्यादा खर्च करने की बात करी है। अब उसका ठीक है, जनता को भी फायदा मिलता है, लेकिन ज्यादा फायदा आज के हमारे भारतीय समाज में इस तरह के क्षेत्रों के खर्च पर किस तरह कहां कहां जा रहा है, ये अलग एक कहानी है जिस पर हम नहीं जाएंगे, हमारा वो विषय नहीं है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि आखिर चुनाव से ऐन पहले के इस बजट में वो क्या चीज है कि सरकार आश्वस्त है कि बहुत लोकप्रिय बजट, पसंदीदा लोगों की नजर में जो बजट होता है वैसा बजट पेश किए बगैर उसको जीतने का, चुनाव जीतने का, ये जो एक आश्वस्ति उसके दिमाग में है, एक जो कॉन्फिडेंस है, भरोसा है कि वो इसके बावजूद चुनाव जीतेगी, आखिर वो क्या है? दोस्तों, इस बारे में मैंने इस बजट में बहुत सारी चीजें खंगालने की कोशिश की अपने तई, और हमने पाया कि अब जैसे गरीब लोग आमतौर पे इस देश में सबसे अधिक वोटर हैं, सबसे अधिक, लेकिन उनके लिए अगर आप देखिए जो आम गरीब है, मनरेगा में थर्टी, थर्टी थ्री परसेंट की कटौती हुई है। साठ हजार करोड़ का जो बजट है वो पिछले वर्ष के नवासी हजार चार सौ करोड़ से बहुत कम है। इसके अलावा आप देखिए खाद्यान्न सब्सिडी, उसमें भी कटौती है, पेट्रोलियम सब्सिडी उसमें भी कटौती है, और उनहत्तर हजार की कटौती है, खाद्य सब्सिडी में तो पचास हजार की कटौती है। तो ये सारी जो इस तरह की जो कटौतियां हैं, और एजुकेशन पर जो कहा जा रहा है कि उन्होंने बढ़ाया है, लेकिन एजुकेशन पर कितना बढ़ाया है, है? सोशल वेलफेयर पर आप देखिए, अगर सोशल वेलफेयर जो स्कीम्स हैं इसमें इक्यावन हजार सात सौ अस्सी करोड़ की जगह छियासी हजार पांच सौ दो करोड़ का केवल किया गया है एलोकेशन। शेड्यूल कास्ट जो कम्युनिटी अपने देश में है उस पर 8,700 करोड़ का जो जो एलोकेशन था, लेकिन कितना खर्च हुआ इस बार? खर्च हुआ केवल 7,722 करोड़। एसटी पर 4,111 करोड़ खर्च किया, एलोकेशन था, लेकिन खर्च कितना हुआ? 3,874 करोड़। माइनॉरिटीज पर इसी तरह से, वो तो चौंकाने वाला आंकड़ा है, 1810 करोड़ का प्रावधान था, लेकिन खर्च किया सिर्फ 530 करोड़, सिर्फ 530 करोड़। और दोस्तों अगर आपको हम बताएं कि जो आ, आ, कुल मिलाकर के शिक्षा और जो अपने देश में स्वास्थ्य है, कोविड 19 से देश ढल चुका है, पूरी पूरा पूरा जो पॉपुलेशन हमारे देश की है, अब वो वाकई एक तरह से उसके लिए टेरर था, उसके लिए एक आतंक था कोविड, दोनों दोनों जो उसकी लहरें थी। लेकिन इसके बावजूद जो है स्वास्थ्य पर जितना ध्यान सरकार को देना चाहिए था उतना नहीं दिया गया है इस बजट में। और फिर वो सवाल यही उठता है कि आखिर वो क्या चीज है कि जो जनता की जरूरत की चीजें हैं, जनता के लिए जो बेहद महत्वपूर्ण जो स्कीम्स हो सकती हैं, वहाँ पर सरकार ने ज्यादा खर्च नहीं करना चाहा है, ज्यादा एलोकेट नहीं किया है। और जो पिछले साल का हिसाब किताब है कि जितना बजट में घोषणा की जाती है और जो खर्च होता है उसमें बहुत ह्यूज गैप दिखाई दे रहा है और वो गैप बढ़ता ही जा रहा है। तो आखिर ये क्या वजह है? दोस्तों, हमारी हमारा जो असेसमेंट है और हमने इसके लिए बहुत सारे लोगों से बात की है, हमने उत्तर प्रदेश के लोगों से, बिहार के लोगों से, झारखंड के लोगों से, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी अलग-अलग तरह के लोगों से फोन पर हमने ये जानना चाहा कि आखिर हमारी सरकार को वो किस चीज का भरोसा है सबसे अधिक कि चुनाव वर्ष यानी 2024 में भले चुनाव हो, लेकिन 2023 के साथ ही चुनाव का एक तरह से बिगुल बज गया है अगर आप देखिए तो। तो चुनाव के इस, इस वर्ष में जो एक डेढ़ साल में सब कुछ चुनावी माहौल गर्माता ही रहेगा, हर महीने गर्माएगा। अभी आप देखिए अयोध्या में क्या हो रहा है। तो आखिर क्या वो चीज है जिससे कि सरकार ने बजट पर उतना ध्यान नहीं दिया, बल्कि वो उसने अपना काम एक औपचारिक ढंग से किया है और ज्यादा से ज्यादा वो कुल मिलाकर उसका जो सारा खर्च है, जो बड़े-बड़े जो कारपोरेट समूह हैं, बड़े-बड़े जो पूंजी वाले लोग हैं, बड़े-बड़े जो ठेकेदार होंगे, उनके फायदा के लिए ये बजट कुल मिलाकर काम करेगा। तो हमारा मानना है, जो लोगों से बातचीत के आधार पर जो असेसमेंट है लोगों का, कि दो कारणों से ये सरकार ज्यादा कॉन्फिडेंट है, ज्यादा भरोसा है, ज्यादा वो आश्वस्त है चुनाव जीतने के लिए, और वो है उसकी मुफ्त राशन की स्कीम। मुफ्त राशन करोड़ों लोगों को, 80 करोड़ लोगों को दिया गया था। हो सकता है थो, थोड़े दिन के बाद हो सकता है कुछ घटाएं घटाएं बढ़ाएं, वो अलग बात है, लेकिन आप सोचिए कि मुफ्त राशन की जो स्कीम है जो इतने बड़े पैमाने पर लोग पा रहे हैं। और दोस्तों, बिहार के सारण जिले में मैं कुछ लोगों से फोन पर बात कर रहा था और बात करने वालों में एक रिटायर्ड प्रोफेसर भी थे और दो तीन अध्यापक भी थे, कुछ ग्रामीण भी थे, तरह तरह के लोगों से मैंने बात की। पता यह चला कि मुफ्त राशन की स्कीम जो है उससे न सिर्फ दलित समाज, न सिर्फ ओबीसी समाज, न सिर्फ माइनॉरिटी के गरीब तबके, बल्कि अपर कास्ट के लोग भी काफी खुश रहते हैं। क्यों खुश रहते हैं? क्योंकि राशन पाने वालों की सूची में हर समाज के लोग हैं ज्यादातर, और जो जो लोग हैं उनमें ऐसे भी लोग हैं जो खाते पीते परिवार के भी हैं, जिनको फ्री के राशन की जरूरत नहीं है, लेकिन राशन उनको मिल रहा है। तो जो राशन उनको मिल रहा है तो शासन पसंद आ रहा है। शासन इसलिए नहीं पसंद आ रहा है केवल कि वो राशन उनके पेट में जा रहा है। बहुत सारा जो राशन मिलता है वो उसको खुले बाजार में बेच देते हैं। वही जो लोग राशन की दुकान से लेके आ रहे हैं, रास्ते में भी कई जगह वो बिक जाता है। क्यों? क्योंकि उनको जरूरत नहीं है, वो उससे बेहतर अनाज खाते हैं, उनके पास पैसा है, उनके पास ठीक ठाक कमाई है। सिर्फ गरीब लोगों के लिए वो एक आसरा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, जिनके पास न जमीन है और न जिनके पास नौकरी है। लेकिन जो लोग ठीक ठाक स्थिति में है, वो क्यों खाएँगे उस तरह की क्वालिटी का चावल या गेहूँ? तो ये जो मुफ़्त राशन है, एक तरह से हमारी मौजूदा सरकार और सत्ताधारी दल जिसे कहते हैं कि ये दूसरी सरकारों ने लाभार्थी एक कल्चर पैदा कर दी, लोगों ने एक मुफ़्त की रेवड़ियाँ बांटी, ऐसी बात करते हैं सत्ताधारी दल के लोग, लेकिन दरअसल एक बड़े सेक्शन में वो भी रेवड़ियाँ बांट रहे हैं ताकि लोग याद रखें चुनाव में वोट डालते समय कि इसी सरकार के कारण उनको एक्स्ट्रा पैसा भी घर में आ रहा है और जो अनाज बेच कर आ रहा है। तो एक तरफ़ मुफ़्त राशन की योजना का एक प्लस है कि वो गरीब और नीडी लोगों के काम आ रही है, तो दूसरी है कि बहुत सारे लोगों को उससे पैसे की भी आमदनी हो रही है। और तीसरी बात जो एक सैद्धांतिक बात है कि आप राशन बांटकर क्या अपनी जो फ़ूड सिक्योरिटी है उसको भी कहीं कमज़ोर तो नहीं कर रहे हैं, जिनको ज़रूरत नहीं है इतने राशन की दे, देने की फ्री में उसको आप दिए जा रहे हैं। तो एक इस सवाल के साथ तो आ, मैं अपनी बात इस मुद्दे पर खत्म करता हूँ कि ये मुफ़्त राशन स्कीम को मौजूदा सरकार ने वोट की मशीन के तौर पे, एक उपकरण के तौर पे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है पिछले दो तीन सालों से, चार सालों से। इसके पहले अलग अलग स्कीम्स थी, लेकिन इसको विधानसभाओं के चुनाव में भी आपने देखा होगा यूपी के चुनाव के समय अवधि उसकी खत्म हो रही थी, लेकिन जैसे ही यूपी के चुनाव की घोषणा होनी थी उसके पहले ही इसको एक्सटेंड कर दिया गया। तो अब लोकसभा का मामला है, क्यों ना एक्सटेंड हो। और दूसरा जो मुद्दा है दोस्तों कॉन्फिडेंस की, वो यह है कि हिंदुत्व की आग या धर्म की धर्मांधता, जो भी आप कह लीजिए, हिंदुत्व की आग और धर्म की धर्मांधता, ये दूसरा एजेंडा है कि इस सरकार को पूरा भरोसा है, पूरा कॉन्फिडेंस है कि वो चुनाव हमेशा जीतती रहेगी जब तक ये आग है, जब तक ये धर्मांधता है। और ये महज संजोग नहीं है कि जो अयोध्या के मंदिर का जो ट्रस्ट है उसने पहले ऐलान नहीं किया था कि मंदिर का मंदिर कब बनकर तैयार होगा। इसको देश के गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अमित शाह जी ने त्रिपुरा की एक चुनाव सभा में, चुनाव सभा ही कहेंगे, तैयारी सभा थी, वहाँ जब वो गए उन्होंने ऐलान कर दिया कि 2024 के जनवरी में, बल्कि उन्होंने तो तारीख भी घोषित कर दी एक जनवरी, हालाँकि वो तारीख सुना है मैंने कि वो चेंज की जा रही है, लेकिन 2024 के जनवरी में ही होगा। और मंदिर जो है वो अयोध्या में राम मंदिर, उसका बाकायदे लोकार्पण होगा, या यूँ कह लीजिए कि उसकी शुरुआत हो जाएगी। तो ये 2024 के चुनाव के ऐन पहले, यानी जब जब रैलियाँ शुरू होंगी, चुनाव सभाएँ शुरू होंगी, उसके पहले मंदिर का दरवाजा खुल जाए।